नमस्कार दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ noun. मैंने नेक्स्ट वीडियो में यानी कि लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था noun किसे कहते हैं, संज्ञा किसे कहते हैं, और मैं आज की इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ Types Of Noun, संज्ञा के प्रकार। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। टॉपिक हमारा Types Of Noun, हिंदी में बोलते हैं noun को संज्ञा, संज्ञा के प्रकार, संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं। तो they are five types of noun, यानी कि संज्ञा पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? हमारे संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? संज्ञा पांच प्रकार के होते हैं। पहला का नाम है Proper Noun, जिसे हिंदी में बोलते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। दूसरा का नाम है Common Noun, हिंदी में बोलते हैं जातिवाचक संज्ञा। तीसरा का नाम है Collective Noun, हिंदी में बोलते हैं समूहवाचक संज्ञा। चौथा का नाम है Material Noun, हिंदी में बोलते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा। और पांचवा का नाम है Abstract Noun, हिंदी में बोलते हैं भाववाचक संज्ञा। मैंने लास्ट में क्या बताया था? Noun, what is noun, noun किसे कहते हैं, संज्ञा किसे कहते हैं। और आज की इस वीडियो में मेरा टॉपिक है Types Of Noun, संज्ञा के प्रकार। कितने प्रकार के होते हैं? फाइव प्रकार के। पहला का नाम है proper noun, common noun, collective noun, material noun, abstract noun. Hindi में बोलेंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। अब मैं इन सभी को डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को noun को दो भागों में बांटा गया, यानी कि ये जो है proper noun, common noun, collective noun, material noun, abstract noun, इसको दो भागों में बांटा गया, जिसका नाम है, एक का नाम है काउंटेबल noun और दूसरा का नाम है अनकाउंटेबल noun. पहला का नाम क्या है? काउंटेबल noun और दूसरा का नाम है अनकाउंटेबल noun. तो काउंटेबल noun को हिंदी में बोलते हैं गणनीय संज्ञा। क्या बोलते हैं? गणनीय संज्ञा। तो हम लोग पहले काउंटेबल noun को जान लेते हैं, काउंटेबल noun किसे कहते हैं। काउंटेबल noun बोल रहा है the noun which can be counted is called countable noun. यानी कि बोल रहा है जिस चीज़ को हम काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं, उसे हम लोग काउंटेबल noun कहते हैं। यानी कि हम लोग जिन चीज़ों को गिन सकते हैं उसे हम लोग काउंटेबल noun कहते हैं। यानी कि हिंदी में बोल सकते हैं गणनीय संज्ञा। क्या? गणनीय संज्ञा। तो गणनीय संज्ञा की डिफिनेशन क्या है? देखिए हम बोल रहे हैं गणनीय संज्ञा जिस संज्ञा को हम गिन सकते हैं, क्या कर सकते हैं? जिस संज्ञा को हम गिन सकते हैं उसे गणनीय संज्ञा कहते हैं। यानी कि कोई भी चीज़ को हम जो जिस चीज़ को गिन सकते हैं, आसानी से गिन सकते हैं, उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं काउंटेबल noun. हिंदी में बोलेंगे गणनीय संज्ञा। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल है गाय। गाय एक जानवर है, जानवर को हम लोग गिन सकते हैं।
कुत्ता, कुत्ता जो प्रजाति है उसको गिन गिन सकते हैं। बुक, बुक को गिन सकते हैं। कलम है उसको गिन सकते हैं। आदमी को गिन सकते हैं। तो जितने भी जिन चीज़ों को हम लोग आसानी से गिन सकते हैं उसे काउंटेबल noun कहते हैं, या तो हिंदी बोलेंगे गणनीय संज्ञा कहते हैं। दूसरा क्या है? अनकाउंटेबल noun. क्या है? अनकाउंटेबल noun. अनकाउंटेबल noun किसे कहते हैं? बोल रहा है the noun which can not be counted is called countable noun. यानी कि जिस चीज़ को हम नहीं गिन सकते हैं, जिस noun को नहीं गिन सकते हैं उसे अनकाउंटेबल noun कहते हैं। तो सिंपल सी बोल रहा है the noun which can not be counted is called the uncountable noun. जिस चीज़ को हम नहीं गिन सकते उसे अनकाउंटेबल noun कहते हैं। हिंदी में बोलेंगे उसे अगणनीय संज्ञा, यानी कि जिसे नहीं गिन सकते अगणनीय संज्ञा। तो हिंदी में बोल रहा है जिस संज्ञा को हम जिस संज्ञा को हम नहीं गिन सकते हैं, यानी कि नहीं गिन सकते हैं उसे अगणनीय संज्ञा कहते हैं, अगणनीय संज्ञा कहते हैं। यानी कि सिंपल सी बात है, जिसे गिन सकते हैं उसे काउंटेबल, यानी काउंट, काउंट का ही मतलब है काउंट, यानी जिसे काउंट कर सकते हैं। अनकाउंटेबल यानी कि जिसे हम लोग नहीं गिन सकते, जिसे गिन सकते हैं उसे काउंटेबल noun, और जिसको नहीं गिन सकते उसे अनगणनीय संज्ञा कहेंगे, यानी कि अनकाउंटेबल noun कहेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसका एग्जाम्पल है ऑयल, ऑयल यानी कि तेल, तेल को हम लोग नहीं गिन सकते हैं, उसको नाप तोल सकते हैं। वाटर, वाटर को नहीं गिन सकते हैं यानी पानी। ऑनेस्टी यानी ईमानदारी को हम लोग नहीं गिन सकते हैं, उससे हम लोग फील कर सकते हैं। फियर यानी डर, डर को भी नहीं गिन सकते हैं। तो जिसे गिन नहीं सकते, नहीं गिन सकते उसे अनकाउंटेबल noun. इस एग्जाम्पल है ऑयल, वाटर, ऑनेस्टी, फियर, ये सब जिसे हम लोग गिन नहीं सकते। पैसा हो, कलम हो, किताब हो, कॉपी, उसे गिन सकते हैं, उसे काउंटेबल noun. तो देखिए नोट पॉइंट में हम लोग देखते हैं, नोट पॉइंट में क्या बोल रहे हैं। नोट पॉइंट में है Proper Noun. क्या है नोट पॉइंट में? Proper noun, common noun and collective noun. Proper noun, common noun and collective noun को काउंटेबल noun कहते हैं। यानी कि पांच प्रकार के noun था। पहला नाम था proper noun, common noun, collective noun और material noun, abstract noun. तो Proper Noun, common noun और Collective Noun को हम लोग काउंटेबल noun में रखा गया, यानी कि उससे दो भागों में बांटा गया। noun को कितने भागों में बांटा गया? दो भागों में, यानी कि उसके प्रकार पांच है, उन प्रकार पांचों प्रकार को दो भागों में बांटा गया, जिसे काउंटेबल अनकाउंटेबल। तो Proper Noun, common noun और Collective Noun को काउंटेबल noun कहते हैं। उसके बाद है material noun, material noun and abstract noun. Material noun and abstract noun को अनकाउंटेबल कहते हैं, यानी कि material noun and abstract noun को अनकाउंटेबल noun कहते हैं। इन चीज़ों को हम लोग नहीं गिन सकते, इसलिए हम लोग इसे अनकाउंटेबल noun कहते हैं। अब हम लोग एक कर करके पढ़ेंगे।
पहला का नाम क्या है? Proper noun. क्या है? Proper noun. Proper noun, what is proper noun? Proper noun किसे कहते हैं? बोल रहा है a proper noun is the name of a particular person, animals, place और things. Pro proper means ons. देखिए बोल रहा है proper noun, a proper noun is the name of a particular, यानी किसी एक ही चीज़ के बारे में बोल रहा है, पर्सनली एक चीज़ को बोल रहा है, पार्टिकुलर पर्सन, एनिमल्स, प्लेस और thing. Proper means own, proper means own यानी किसी एक चीज़ के बारे में बोला जा रहा हो उसे Proper Noun कहते हैं। हिंदी में समझते हैं, हिंदी में क्या बोल रहा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। हिंदी में क्या बोलेंगे Proper Noun का? व्यक्तिवाचक संज्ञा। किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति, स्थान, जानवर या वस्तु के खास नामों को यानी कि नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। Proper का अर्थ क्या है? ऑन यानी कि ऑन। बोल रहा है किसी व्यक्ति, स्थान, जानवर या वस्तु के खास नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। Proper का मतलब क्या होता है? Proper का अर्थ होता है ऑन, यानी किसी एक चीज़ के बारे में बोला जा रहा है उसको हम लोग Proper Noun कहते हैं, यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल में राम, किसी एक व्यक्ति के बारे में बोला जा रहा है, पार्टिकुलर पर्सन के बारे में बोल रहा है। पटना किसी एक पार्टिकुलर प्लेस का नाम यानी कि स्थान का नाम बोला जा रहा है, ये हो गया जगह का नाम। हॉर्स यानी किसी पार्टिकुलर एनिमल्स के बारे में बोला जा रहा है, यानी जानवर के नाम बारे में बोला जाए, घोड़ा यानी एक ही घोड़ा। रामायण यहाँ पे आ, एक गीता है यानी कि हिंदू धर्म का है, रामायण एक बुक है, किसी एक पर्सनली बुक के बारे में बोला जा रहा है तो यहाँ वो बोल सकते हैं रामायण, यानी कि ये भी एक किसी पार्टिकुलर किताब के बारे में बोल रहा है। तो ये हमारा क्या एग्जाम्पल है, Proper Noun यानी कि जात व्यक्तिवाचक संज्ञा का एग्जाम्पल है। फिर हिंदी कोई लैंग्वेज हो गया, होली कोई त्यौहार है, संडे जनवरी फरवरी मार्च ये भी एक पार्टिकुलर किसी का नाम है, कोई महीना का नाम है, कोई जानवर का नाम है, कोई फेस्टिवल का नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है, किसी जगह का नाम है, किसी बुक का नाम है, ये किसी पर्सनली एक चीज़ के बारे में इंडिकेट कर रहा है, उसे हम लोग Proper Noun कहते हैं। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं दूसरा Common Noun. क्या है दूसरा? Common noun. Common noun क्या बोल रहा है? दूसरा है Common Noun, बोल रहा है a common noun is a name given commonly to every person, animals, place और things of the same classes और kinds. Common means share by all of the same groups. यानी इसको समझते हैं, एक common noun is name given commonly, यानी किसी कॉमनली यानी किसी एक ग्रुप के बारे में बोल रहा है, एवरी पर्सन जिसमें एक ही तरह के लोग आते हैं, animals, place, things of the same classes यानी कि सेम ग्रुप का और काइंड्स। Common मीन्स होता है शेयर बाय यानी कि all of the same groups, यानी Common का मतलब होता है किसी एक ही ग्रुप के लोग हो। अब चलिए हिंदी में समझते हैं। हिंदी में बोला जा रहा है जातिवाचक संज्ञा क्या है? जातिवाचक संज्ञा जिस संज्ञा से किसी खास व्यक्ति, जानवर, स्थान या वस्तु का बोध ना होकर के पूरी जाति का जाति का श्रेणी का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी बोल रहा है जिस संज्ञा से किसी खास व्यक्ति, जानवर, स्थान या वस्तु को ना बोध करके एक पूरी समूह यानी पूरी ग्रुप यानी पूरी जाति या श्रेणी का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। Common का क्या अर्थ होता है? एक ही तरह के लोग, यानी कि एक ही ग्रुप में एक ही तरह के लोग जो होते हैं। एग्जाम्पल समझते हैं। एग्जाम्पल है बॉय। बॉय कहने का मतलब लड़के लोग, यानी कि जितने भी सारे लड़के हैं एक ही तरह के लड़के हैं। लड़का कहने का मतलब लड़के लोग, यानी कि बहुत सारे लड़के लोग एक ही ग्रुप में। गर्ल्स यानी कि लड़की लोग, अगर बोलेंगे गर्ल्स यानी कि जितनी भी लड़कियां सब एक ग्रुप में आ रहा है। वोमेन्स यानी महिलाएं, जितने भी महिला लोग सब एक ही कैटेगरी में आ रहा है। टीचर, टीचर कहने मतलब कि शिक्षक लोग, जितने भी लोग हैं सब एक ही कैटेगरी में आ रहा है। स्टूडेंट यानी छात्र लोग सब एक ही कैटेगरी में आ रहे हैं। यानी किसी एक ग्रुप में जो लोग आ रहे हैं, जो पूरा एक पूरा जाति का एक पूरा ग्रुप का इंडिकेट करता है, उससे हम लोग क्या बोलते हैं? Common noun यानी जातिवाचक संज्ञा। डॉक्टर, सिस्टर, ब्रदर्स का it is, ये हमारा क्या हो गया? Common noun यानी जातिवाचक संज्ञा का एक एग्जाम्पल था। अब हम लोग तीसरा समझते हैं। तीसरा क्या है? तीसरा बोल रहा है समूहवाचक संज्ञा। क्या है समूहवाचक संज्ञा? इंग्लिश में बोलते हैं Collective Noun. तो पहले यहाँ पे हिंदी लिख दिए तो पहले हिंदी समझ लेते हैं। क्या है समूहवाचक संज्ञा? जिस संज्ञा से एक ही तरह के व्यक्तियों या वस्तुओं के समूह का बोध होता है उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। बोल रहा है कि जिस संज्ञा से एक ही तरह के व्यक्ति हो या तो कोई वस्तु हो या तो समूह का वैसा बोध हो जो पूरे एक समूह का बोध कराता है उसे हम लोग समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। समूहवाचक यानी समूह एक पूरा ग्रुप के बारे में भी बोल रहा है, वही बोल रहा है जिस संज्ञा से एक ही तरह के व्यक्ति के बारे में बोला जा रहा है, किसी व्यक्ति वस्तु के बारे में बोला जा रहा होगा, किसी सामान के बारे में बोला जा रहा है, जो पूरे एक समूह का एक पूरे ग्रुप का भी बोध होता है उसे हम लोग समूहवाचक कहते हैं। इंग्लिश में इसका समझते हैं डिफिनेशन, उसके बाद हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे। बोल रहा है Collective Noun. तीसरा, एक collective noun is the name of a numbers of persons और things taken together and spoken of a on whole, यानी कि पूरे हॉल में एक पूरे ग्रुप में जो होते हैं उसके बारे में बोला जाए। तो एग्जाम्पल है हमारा Collective Noun का क्लास। क्लास यानी कि स्कूल में क्या होता है, क्लास होता है, उसमें सभी लोग क्या होते हैं, स्टूडेंट होते हैं क्लास, यानी एक पूरे क्लास का बोध रहा है तो उसमें क्या है, सब एक ही प्रकार के लोग हैं। क्राउड, क्राउड का मतलब भीड़, भीड़ में क्या है, आम जनता लोग होते हैं, पर्सन होते हैं यानी कि लोग होते हैं, इकट्ठा होते हैं, एक तो नहीं होते हैं यानी कि बहुत सारे लोग होते हैं, तो उसमें भीड़ जाकर एक भीड़ बनता है, एक क्राउड बनता है, एक भीड़ बन जाता है। उसके बाद आर्मी, सेना। आर्मी में जो पुलिस में होते हैं या तो बोल सकते हैं जो आ, पुलिस होती है वो सब एक ही कैटेगरी में आते हैं, एक पूरी आर्मी का एक पूरी जाति का बोध कराता है। टीम यानी कि दल बोल सकते हैं या तो खिलाड़ी जो प्लेयर होते हैं, टीम बोलेंगे प्लेयर, समझ आता है कि क्रिकेट में ग्यारह प्लेयर होते हैं यानी कि प्लेयर की बात हो रही है, किसी एक बारे खिलाड़ी के बारे में नहीं बात हो रहा है। फैमिली यानी कि परि पूरा परिवार, फैमिली बोलेंगे यानी कि पूरा परिवार के बारे में बोल रहा है। अब आ जाते हैं हम लोग चौथा में है Material Noun. क्या है Material Noun? हिंदी में बोलते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा। क्या बोलते हैं हिंदी में? द्रव्यवाचक संज्ञा। Material Noun को समझते हैं। बोल रहा है a material noun, a material noun is the name of a material और सब्सटेंसेस, यानी कि कोई द्रव्य के बारे में बोल रहा है, किसी चीज़ के बारे में बता बात कर रहा है, Material के बारे में, जो Material जिसे कुछ बनती, जो पदार्थ होती है उसके बारे में बोल रहा है। A materials noun is the name of a materials और सब्सटेंसेस। हिंदी में समझते हैं, हिंदी में बोल रहा है द्रव्यवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा से, जिस संज्ञा से किसी द्रव्य या पदार्थ यानी कोई द्रव्य हो या तो पदार्थ का बोध होता है जिसे मापा या तोला जाता है, जिसे मापा और तोला जा सकता है किंतु गिना नहीं जा सकता है, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। बोल रहा है जिस संज्ञा से किसी द्रव्य या पदार्थ, पदार्थ कहने में खाद्य संसाधन, द्रव मतलब जो गिल्ला हो, लिक्विड में हो, का बोध होता है जिसे मापा या तोला जा सकता है, जिसे माप सकते हैं और तोल सकते हैं, उसे गिन नहीं सकते हैं, नहीं गिना जा सकता है, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। इसीलिए जिस चीज़ को गिन सकते हैं उसे काउंटेबल कहते हैं, जिसे नहीं गिन सकते हैं उसे अनकाउंटेबल noun कहते हैं। इसलिए दो भागों में बांटा गया है, तो Material Noun और Abstract Noun को किस में रखा गया था? अनकाउंटेबल में, और proper noun, common noun, collective noun को रखा गया था काउंटेबल noun. तो Material Noun को हम लोग नहीं गिन सकते, इसलिए इसको रखा गया था अनकाउंटेबल noun. तो इसका क्या बोल रहा है डिफिनेशन, जिस संज्ञा से किसी द्रव्य या पदार्थ का बोध होता है जिसे मापा या तोला नहीं जा सकता है, मापा और तोला जा सकता है किंतु उसे गिना नहीं जा सकता है, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे वाटर, पानी को हम लोग लीटर में नाप सकते हैं, उसे गिन नहीं सकते। गेहूँ, गेहूँ को हम लोग क्या करते हैं, वजन केजी में तोल सकते हैं, उसे गिन नहीं सकते। हीरा, डायमंड, डायमंड को भी तोल सकते हैं, उसे गिन नहीं सकते। शुगर, चीनी को हम लोग तोल सकते हैं किलो में, बट उसे नाप नहीं सकते। ऑयल को भी हम लोग किलो में, केजी में, लीटर में तोल सकते हैं, बट उसे गिन नहीं सकते। राइस, चावल को भी हम लोग गिन नहीं सकते, उसे नाप और तोल सकते हैं। गोल्ड यानी सोना, उसको तोल सकते हैं, नाप नहीं, नाप सकते हैं, तोल सकते हैं, बट उसे हम लोग गिन नहीं सकते। टी, चाय को गिन नहीं सकते। मीट, मांस, उसको भी नहीं गिन सकते। ग्रास, घास, घास को ना हम लोग गिन सकते हैं और ना ही उसे हम सॉरी गिन नहीं सकते हैं, बट उसे क्या करते हैं, नाप और तोल सकते हैं। क्या है पांचवा, Abstract noun. चलिए इसका डिफरेंस जानते हैं, Abstract noun. इसके इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, भाववाचक संज्ञा। क्या बोलते हैं, भाववाचक संज्ञा। बोल रहा है an abstract noun is the name of some quality, some quality, a state, feeling और idea that we can only think और ऑफ और feel but can not see और टच। यानी कि किसी चीज़ को हम लोग सिर्फ क्या करते हैं, फील कर सकते हैं, सोच सकते हैं, पर उसे देख और टच नहीं कर सकते हैं। नहीं उसे हम लोग देख सकते हैं, ना ही उसे टच कर सकते हैं, बस उसे सिर्फ फील कर सकते हैं, सोच सकते हैं, उसे बोलते हैं Abstract noun. क्या बोलते हैं, Abstract noun. इसे हिंदी में समझते हैं, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग, भाववाचक संज्ञा। भाव का मतलब ही भाववाचक, जिसे हम लोग सोच सकते हैं। बोल रहा है उस गुण, यानी कि कोई गुण होता है किसी के अंदर, अवस्था, कोई अवस्था होता है या विचार या भाव के नामों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जिसे देखा या छुआ नहीं जा सकता है, जिसे देखा और छुआ नहीं जा सकता है, सिर्फ अनुभव किया जा सकता है और उसे फील किया जा, जा सकता है, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यानी कि उस गुण, कोई गुण हो, किसी में ईमानदारी हो तो अवस्था, कोई चीज़ में होता है विचार, सोचना या भाव, उसका क्या भाव है, क्या तरीका है, के नामों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जिसे देखा या छुआ नहीं जा सकता, जिसे हम लोग देख और छू नहीं सकते हैं, सिर्फ अनुभव किया जा सकता है और फील किया जा सकता है, उसे हम लोग भाववाचक यानी Abstract noun कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में लव, प्यार, इसे क्या करते हैं हम लोग, हम लोग फील कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं, उसको हम लोग देख और टच नहीं कर सकते। फ्रीडम, आज़ादी, आज़ादी को हम लोग फील कर सकते हैं, देख सकते हैं, पर उसे टच, टच नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, उसे देख भी नहीं सकते, बस उसे फील करते हैं कि फ्रीडम आज़ाद में है, पर उसे टच और फील सॉरी सी यानी कि देख नहीं सकते। ग्रेटनेस यानी कि महानता, जो महान लोग होते हैं, बस इसलिए सुनते हैं कि लोग महान हैं, उसे हम लोग टच नहीं कर सकते, देख नहीं सकते, बस हम लोग खाली अपने फील करते हैं। लाइफ, जीवन, जीवन जो बीत रही है उसे बस हम लोग सिर्फ फील करते हैं और सोच सकते हैं, पर उसे टच और देख नहीं सकते। डेथ, इससे भी वही है। चाइल्डहुड, बचपन। ट्रूथ, सच्चाई, सच्चाई को हम लोग बस फील करते हैं कि वो सच बोलता है, झूठ नहीं बोलता है, उसे सिर्फ हम लोग सोच सकते हैं और फील कर सकते हैं, उसे टच और देख नहीं सकते। तो हमारा आज का वीडियो इतना ही तक। हमारा वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। बाकी और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।